नमस्कार दोस्तों, PathFinder में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर Mahipal Singh Rathore और आज इस lecture में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा medieval indian history में mamluk dynasty या gulam vansh के बारे में। तो देखिए, भारत में 320 साल का जो रूल है उत्तर भारत में, to be very specific, that is the Delhi Sultanate time period. तो यहाँ पर पांच सल्तनत आती हैं, पांच डिफरेंट रूलिंग डायनेस्टीज हैं जो अपना शासन एस्टैब्लिश करती हैं। इनको मैंने आपके लिए सिंप्लीफाई करके इस टेबल में लिख दिया है। तो फर्स्ट है slave dynasty, next is Khilji, Tughlaq, Sayyid and Lodi dynasty. किसका कितना टाइम पीरियड है, मैक्सिमम किसका था, मिनिमम किसका था, इस पर डायरेक्ट सवाल आते हैं, तो इस टेबल को अच्छे से याद कर लीजिए, अपने स्तर पर बनाना चाहें तो वैसे भी कर सकते हैं। तो आज जिस डायनेस्टी के बारे में हम बात करेंगे वो mamluk तुर्क या इल्बारी डायनेस्टी है। वो कैसे एस्टैब्लिश हुई थी उसका थोड़ा सा हिंट मैंने आपको पिछले lecture में दे दिया था। कुतुबुद्दीन ऐबक का नाम आया था। आगे आज वहीं से हम स्टोरी को कंटिन्यू करेंगे। अब आगे बढ़ने से पहले मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं कि PathFinder चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि आपको इस तरह के सभी इंपॉर्टेंट और एग्जाम ओरिएंटेड लेक्चर्स के अपडेट समय पर प्राप्त हों। मेरे टेलीग्राम चैनल से जुड़कर आप लेक्चर्स के पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। PathFinder चैनल के अलावा मैं Unacademy ऐप पर भी आपके लिए एमसीक्यू क्लासेस लेकर आता हूं, तो उन क्लासेस से जुड़ने के लिए इस आईडी पर मुझे वहां फॉलो कर सकते हैं। अगर आप UPSC एग्जाम की ओवरऑल तैयारी करना चाहते हैं, लाइव क्लासेस में डाउट्स पूछना चाहते हैं, तो आप देश की बेस्ट फैकल्टीज से, बेस्ट एजुकेटर से यहाँ लाइव पढ़ सकते हैं ऑन the Unacademy platform. इस पर जुड़ने के लिए आपको या तो प्लस या आइकॉनिक दो प्रकार के सब्सक्रिप्शन है, दोनों में से कोई भी आप अवेल कर सकते हैं। याद रखिए, हमारी फ्री क्लासेस भी होती हैं प्लेटफॉर्म पर, that is special classes, जिनमें मैं एमसीक्यूज के क्वेश्चंस डिस्कस करता हूं। लेकिन उसके अलावा कुछ पेड कोर्सेज भी हैं जिनमें प्लस और आइकॉनिक के सब्सक्रिप्शन से आप जुड़ सकते हैं। इनकी प्राइसेस आप यहाँ देख सकते हैं। हर मंथ आपको, हर महीने आपको 2800 या अगर वन ईयर का प्लान है तो 3800 रुपीज़ पे करके UPSC की तैयारी में आपकी मदद मिलेगी। महिपाल कोड का इस्तेमाल करोगे तो 10% डिस्काउंट मिलेगा। Optional subscriptions are also available. Iconic subscriptions की क्या खासियत है, यहाँ पर वन ऑन वन मेंटरशिप आपको मिल जाती है और इस मेंटरशिप के लिए आपको तभी जाना चाहिए जब आपके पास कोई और साधन या गाइडेंस नहीं है। Then this is the best way forward for you. हमारे सब्सक्रिप्शंस के साथ आपको बहुत सारी सुविधाएं मिलती है, जैसे कि नोट्स, एक बहुत बड़ा question bank, MCQ based crash courses, ये सब कुछ आपको प्लेटफॉर्म पर अवेलेबल होता है। And this is the best platform for UPSC preparation. हर हफ्ते नए बैचेस बनते हैं, आप इन बैचेस में जुड़ सकते हैं और अपनी तैयारी स्टार्ट कर सकते हैं। कोई भी डाउट है कोर्स से संबंधित तो इस नंबर पर आप कॉल करिए। तो पिछले lecture में मैंने आपसे मोहम्मद घोरी के बारे में चर्चा करी थी। 1206 में घोरी की डेथ हो जाती है। खोखार रेबेलियन को खत्म करने के लिए पंजाब आया था घोरी और घोरी को वहां पर एक व्यक्ति ने मार दिया, असैसिनेट कर दिया। घोरी का एक आर्मी जनरल था Qutubuddin Aibak. Aibak was his finest army general and a slave. तो ये एक तुर्किक ओरिजिन स्लेव था मुइजुद्दीन मोहम्मद घोर का, और ऐबक ने ही बहुत सारी लड़ाइयां उत्तर भारत में जीती थी। He was there in all the battles of Tarain etcetera. तो ऐबक को यहां पर गवर्नर बनाकर घोरी फिर से चला जाता है अफगानिस्तान। तो कुतुबुद्दीन ऐबक यहाँ पर एक तरह से आप देखेंगे तो 1192 से ही भारत में मौजूद था। He was there in Delhi, Lahore. Aibak के अलावा एक और मिलिट्री जनरल बख्तियार खिलजी को बिहार बंगाल में भेजा गया था घोरी के द्वारा। तो ये दो मिलिट्री जनरल्स भारत में मौजूद थे, लेकिन बख्तियार खिलजी की डेथ हो गई थी after the campaign of Assam. लेकिन कुतुबुद्दीन ऐबक ने अपने आप को उत्तर भारत में काफी स्टेबल कर लिया था। तो जब 1206 में घोरी की डेथ होती है तो उसके बाद कुतुबुद्दीन ऐबक ऑलमोस्ट इंडिपेंडेंट हो जाते हैं। ये अपने आप को इंडिपेंडेंट घोषित नहीं करते, लेकिन इंडिपेंडेंट ही रूल करना स्टार्ट कर देते हैं। घोषित क्यों नहीं करते, उसके पीछे एक रीजन था। देखो, घुर में मोहम्मद घोरी के परिवार का एक और व्यक्ति गद्दी पर आ गया था जो उसका नेफ्यू था, गियासुद्दीन महमूद। घोरी की मृत्यु के बाद कुतुबुद्दीन ऐबक एक तरह से इंडिपेंडेंट हो गया था। हालांकि वो 1192 से उत्तर भारत में शासन चला रहा था अपना, but on behalf of Ghor empire. So he was a governor of the Ghor empire, उनके अधीन थे। अब अपने आप को इंडिपेंडेंट घोषित कर देते हैं, लेकिन ये इतना आसान नहीं था इंडिपेंडेंट घोषित करना, क्योंकि उधर घुरीद एम्पायर में एक बहुत बड़ी पॉलिटिकल गेम चल रही थी। गेम क्या थी? देखो, घुर में कैपिटल में गद्दी पर बैठता है घोरी का भतीजा गियासुद्दीन महमूद, ये बड़े भाई का बेटा था। तो अब ये भतीजा जब गद्दी पर बैठता है तो ये ऑफकोर्स चाहेगा कि जितना मेरा इंडिया वाला एम्पायर है मैं सब अपने कंट्रोल में रखूं, लेकिन ये इतना पावरफुल नहीं था। अपने पापा और अपने चाचा की तरह इसमें इतनी शक्तियां नहीं थी कि ये खुद आर्मी कैंपेन लीड कर सके। तो इनके जितने भी आर्मी जनरल्स थे, जस्ट लाइक कुतुबुद्दीन ऐबक, ये सब आज़ादी के सपने देखने लगे और इन्होंने अपने आप को आज़ाद सेमी इंडिपेंडेंट घोषित कर ही दिया था। इनमें से कुछ प्रमुख नाम है जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, उनको मैं बता रहा हूं यहाँ पर। तो एक है याल्दूज या यल्दीज, दोनों ही स्पेलिंग यूज करी जाती हैं। ये गजनी में अपने आप को इंडिपेंडेंट घोषित कर देता है, तो गजनी से यल्दीज, फिर एक और आएगा आगे कबाचा, और एक है कुतुबुद्दीन ऐबक एंड बख्तियार खिलजी। तो ये सारे इंपॉर्टेंट मिलिट्री जनरल्स थे, लेकिन ये सब अब इंडिपेंडेंट होना चाहते हैं। यल्दीज देखता है कि कुतुबुद्दीन ऐबक लाहौर दिल्ली पर रूल कर रहा है, तो क्यों ना मैं जाकर दिल्ली की गद्दी पर बैठ जाऊं। अफगानिस्तान से बेटर एरिया है दिल्ली रूल करने के लिए, ज़्यादा अच्छी टेरिटरी है, ज़्यादा फर्टाइल लैंड है। तो यल्दीज ने अपने ये सपने पूरे करने के लिए गजनी से लाहौर की तरफ मार्च कर दिया। तो ये पंजाब आकर लाहौर पर कब्जा कर लेता है, लेकिन इधर से ऐबक दिल्ली से निकलकर अपनी आर्मी लेकर आकर लाहौर में इनसे टकराते हैं और ऐबक और यल्दीज के बीच में ये civil war, Ghurid civil war चल रहा है एक तरह से, ये लड़ाई होती है और यहाँ पर यल्दीज की आर्मी हार जाती है and he has to go back to the mountains. ये छुपने के लिए कोहिस्तान वाला जो एरिया है आज का पाकिस्तान में, उत्तरी पाकिस्तान में, यहाँ जाकर छुप जाता है। अब इसके बाद कुतुबुद्दीन ऐबक को समझ में आता है कि जब तक मैं अपने आप को अफगानिस्तान की तरफ से सिक्योर नहीं करता तो ये मेरे ही भाई बंधु मुझ पर हमला करते रहेंगे, तो ये अपना कैपिटल लाहौर में सेटअप कर लेता है। So right after the death of Ghori, Aibak declares Lahore as his capital, और यहीं से वो कोशिश करता है कि सबसे पहले अपना ये फ्रंटियर सिक्योर करें, क्योंकि देखो बख्तियार खिलजी की डेथ हो चुकी थी, उनको पता था कि बिहार बंगाल से अभी इतना थ्रेट नहीं है और मेन थ्रेट जो है वो यहाँ पर घुरीद एम्पायर के सिविल वॉर से हो सकता है। उसके बाद ऐबक ने ये सोचा कि चलो मामला प्यार से शांति से निपटा देते हैं, तो इसीलिए घोर में एक अपना दूत, राजदूत भेजा गया।
तो ये एनवॉय भेजा गया घुरीद कैपिटल में और गियासुद्दीन महमूद से पूछा गया कि सर आप हमें ऑफिशियली इंडिया का रूलर घोषित कर दो ताकि ये यल्दूज और ये दूसरे सारे जो जनरल हैं ये दिल्ली पर नजर गड़ाए बैठे हैं, ये मुझ पर आकर अटैक ना करें। तो गियासुद्दीन महमूद को ये चिट्ठी भेजी गई, एक प्रॉपर एनवॉय भेजा गया एंड ऑफ कोर्स इस तरह से सम्मान दिया गया कि आप ही हमारे राजा या आप बने रहेंगे ओवरलॉर्ड, लेकिन जो रूल है वो मेरा रहेगा दिल्ली लाहौर में। ये ऐबक की पेशकश थी। और एक बात मैं आपको और यहाँ पर बताना चाहता हूँ कि ये जो घुरीद एम्पायर का कैपिटल था इसी के पास में ये है मिनारत ऑफ जाम, ठीक है। तो जाम नाम की एक जगह है अफगानिस्तान में, इसी मिनारत ऑफ जाम को कॉपी करके क्या बनाया गया है, दिल्ली का कुतुब मीनार। अगर आप ध्यान से देखोगे तो थोड़ी सिमिलैरिटी आपको यहाँ पर नजर आ जाएगी। Today this is a very endangered monument, ये कभी भी गिर सकता है क्योंकि यहाँ पर क्या है देखो ये नदी बहती है तो इसका पानी वानी जो है इसको काफी अनस्टेबल कर देता है। World, it's a UNESCO world heritage site today, but still it's a very dangerous, it's in a very dangerous position, ये कभी भी गिर सकती है, हजार साल पुरानी है। फिलहाल हम अपने मेन टॉपिक पर फिर से लौट आते हैं। तो गियासुद्दीन महमूद ने ये परमिशन दे दी 1209 में। तो 1209 से Aibak was as good as a recognised independent ruler, क्योंकि महमूद को समझ में आ गया था कि मेरी बस की बात नहीं है दिल्ली जाकर इस पर हमला करना, इसको हराना। तो कुतुबुद्दीन ऐबक को कहा, कह दिया कि तुम वहां के सुल्तान हो, ठीक है, और सुल्तान के रूप में यू रूल ओवर हिंदुस्तान। अब ये सुल्तान जो टर्म है ये थोड़ा सा अलग है। सुल्तान का मतलब ये है कि आप ओवरऑल एक इस्लामिक रूल के अंदर शासन कर रहे हैं and you are not above everyone else. Of course God is considered to be above everyone else, लेकिन सुल्तान जो है वो किसके अधीन काम कर रहा है, जो याद करो आपको मैंने बताया था कैलिफेट के बारे में पिछले लेक्चर्स में, तो कैलिफेट के अधीन आप काम कर रहे हो। तो इस तरह के टर्म बार बार आते रहेंगे, अमीर या अमीर, ठीक है। तो अमीर भी एक प्रकार का लोकल गवर्नर या रूलर है, सुल्तान भी उसी तरह का टर्म है, लेकिन सुल्तान का मतलब क्या होता है अरेबिक लैंग्वेज में, स्ट्रेंथ। तो सुल्तान एक ज्यादा पावरफुल रूलर जो बन जाता था उसे सुल्तान की उपाधि दी जाने लगी। तो ये सभी कैलिफेट के अधीन काम कर रहे हैं, लेकिन क्या कैलिफेट अभी डायरेक्टली इन तुर्किक लोगों पर रूल कर रहा है? नहीं। याद करो पिछले लेक्चर्स में बताया था कि ये जो तुर्क हैं ये कैलिफेट से इंडिपेंडेंट हो चुके थे, but still they retained the Arabic titles, इन्होंने अरेबिक नाम इस्तेमाल करने स्टार्ट कर दिए थे। तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने अपने आप को सुल्तान ऑफ हिंदुस्तान घोषित कर दिया 1210 से। इसीलिए कई सारी किताबों में आप देखोगे कि जो रूल है वो वो 1210 तक ही लिखा रहता है, लेकिन उसी साल उसकी डेथ भी हो गई थी, राइट। तो 1209 में वो ऑफिशियल लेटर आया था एंड वैसे वो 1206 से रूल कर रहा था और अगर टेक्निकली आप देखो तो 1192 के बाद से वो भारत में ही था। तो 1206 से 1210 ऑफिशियली ऐबक ने शासन किया और mamluk dynasty की स्थापना यहां पर हो जाती है। So Mamluk dynasty took its independence from Ghurid और गजनवीद अफगानिस्तान। तो इस तरह से वो जो अफगान शासन है उससे एक तरह से इंडिपेंडेंस मिल जाती है और अब यहीं पर रहकर ये डायनेस्टी राज करेगी, ये अफगानिस्तान जाकर अब कभी वापस रूल नहीं करने वाले हैं। So Aibak detached from the Ghuri Empire and founded the Mamluk or the slave dynasty as well as the Delhi Sultanate.
तो देखो mamluk का मतलब क्या है ये भी जान लो। Mamluk was a very specialised slave, एक बहुत ही हाई क्वालिटी का, अच्छी कैटेगरी का गुलाम था। ये वैसा गुलाम नहीं है जिससे आप घर में झाड़ू पोछा लगवाएंगे, ये उस तरह के गुलाम नहीं थे, वो हाउस होल्ड सर्वेंट्स नहीं थे, घरेलू नौकर नहीं थे। mamluk तुर्किक ट्रेडिशंस में उन स्लेव्स को कहा जाता था जिन्हें स्पेसिफिक ट्रेनिंग दी गई है लड़ाई लड़ने की। और तुर्किक स्लेव्स में ये बहुत अच्छा ट्रेडिशन था कि घुड़सवार होना, लड़ाई लड़ना आना चाहिए, तभी आपको कोई नौकरी देगा। तो ये एक तरह की ऐसी नौकरी थी जिसमें आप परमानेंट हो, गुलामी कर रहे हो, आपको पैसा वैसा अच्छा मिलेगा और आप छोड़कर, इस सुल्तान को छोड़कर इंडिपेंडेंट नहीं जा सकते कहीं पर भी। So Mamluk was an owned slave, जिसको एक सुल्तान या फिर कोई भी जो हायर अथॉरिटी है वो उसे मालिकाना हक के तहत अपने पास रख रही है। उसे खरीदा जाता था सेंट्रल एशिया के मार्केट से, और जब खरीदा जाता था तो वो ऑलरेडी बहुत अच्छे से ट्रेंड था और कई बार उसे एक्स्ट्रा ट्रेनिंग दी जाती थी in martial arts, court etiquette, दरबार में कैसे पेश होना है, सुल्तान से कैसे बात करनी है, इस्लामिक साइंसेस में भी कभी-कभी ट्रेनिंग दे दी, दे दी जाती थी। और 20-30 साल की सर्विस के बाद अक्सर इन स्लेव्स को आज़ाद कर दिया जाता था, दे वर फ्रीड। और ये स्लेव जो हैं फ्री होने के बाद कई बार इन्हीं सुल्तान के अधीन में काम करते थे और इन्हें अच्छे रोल दे दिए जाते थे। So they became court nobles sometime. लेकिन ये सबके साथ नहीं होता था, ये बहुत कम लोगों के साथ होता था, राइट। तो ये mamluk जो हैं ये पूरी जिंदगी अपने मास्टर के प्रति वफादार रहते थे और उन्हीं के घर यानी कि हाउस होल्ड का मतलब है जैसे अगर आप घुरीद स्लेव हैं तो आप घुरीद या उनके बच्चों को ही हमेशा सर्व करोगे, ये एक्सपेक्टेड था आपसे। तो इसीलिए कुतुबुद्दीन ऐबक भी जो है वो ये नहीं कहता कि मैं पूरी तरह से इंडिपेंडेंट हूँ, वो कहता है कि हाँ ठीक है मैं घुरीद सुजरेनिटी में हूँ, लेकिन for all practical purposes for he was independent. अब एक और mamluk dynasty इतिहास में काफी इंपॉर्टेंट है। तो दो mamluk डायनेस्टीज दुनिया में स्थापित हुई थी, दोनों के बारे में आप जान लो, कंफ्यूज मत हो जाना कभी। तो सेम इसी तरह से जो mamluk स्लेव्स हैं ये इजिप्ट की लोकल रूलर्स में जाकर आर्मी जनरल्स बनते हैं। तो भारत में भी यही हुआ था, ये तुर्क्स के साथ आए, आर्मी जनरल थे, मिलिट्री ऑफिसर्स थे और इन्होंने अपने आप को इंडिपेंडेंट घोषित कर दिया। सेम कहानी वहां पर होती है इजिप्ट में और 1250 के आसपास ये वहां पर भी अपनी डायनेस्टी एस्टैब्लिश करते हैं। तो टाइमलाइन लगभग सिमिलर है, यहाँ 1206 वहां 1250। और ये mamluk dynasty जो है ये इतिहास में सिर्फ एक चीज के लिए फेमस है, ये पहली डायनेस्टी या पहला किंगडम था जिसने मंगोल्स को हराया। तो मंगोल्स चंगेज खान के समय से कोई लड़ाई नहीं हारे थे, लेकिन 1252 में, 1252 में ये mamluk dynasty ऑफ इजिप्ट से हार जाते हैं और इसीलिए मंगोल्स जो हैं इस एरिया से आगे नहीं बढ़ पाए। तो ये सीरिया में आकर मंगोल्स का विजयी रथ रोक दिया जाता है। बैटल ऑफ आइन अल जलूट है, किसी को लिखना है तो लिख लेना, हमारे हिस्ट्री के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। ये सीरिया पीसीएस और इजिप्ट पीसीएस वाले पढ़े तो आप तो बस इतना याद रखो कि mamluk इजिप्ट जो है ये भी पैरेलल में था और 1517 में इसे ऑटोमन्स हमेशा के लिए खत्म कर देते हैं। तो बाद में ऑटोमन एम्पायर पावरफुल हो जाता है टर्की से, तो वो इन Mamluks को समाप्त कर देगा और फिर इसके बाद ही वो कैलिफेट वाली जो पोजीशन है वो ऑटोमन्स के पास चली जाएगी। हम आ जाते हैं फिर से हमारे दिल्ली सल्तनत वाले काल पर। तो 320 सालों का ये दिल्ली सल्तनत रूल है। नॉर्थ इंडिया में मेजर पावर हाउस या मेजर पावर सेंटर्स इनके रहे, लेकिन कुछ डायनेस्टी जैसे कि तुगलक डायनेस्टी है वो अपने आप को दक्षिण तक भी एक्सपांड कर लेती है। तो तुगलक डायनेस्टी का सबसे बड़ा शासन है। अगर आप एरिया वाइज देखोगे तो तुगलक्स की आर्मीज जो हैं वो साउथ इंडिया के टिप तक पहुंच गई थी, मदुराई वगैरह को उन्होंने जीत लिया था, लेकिन लंबे समय तक शासन नहीं कर पाए क्योंकि इनके बाद जो राजा आए थे वो काफ़ी कमज़ोर थे और धीरे धीरे इन पर उत्तर भारत से दूसरे अटैक्स होने लगे, नॉर्थ वेस्ट वाला जो एरिया है सेंट्रल एशिया वाला, तो तुगलक्स कमज़ोर हो जाते हैं। और लोधी डायनेस्टी जब फाइनली हारती है, मुगल डायनेस्टी आती है, उस समय लोधीज केवल ये जो गंगा जमुना वाला बेल्ट है इस पर रूल कर रहे थे। तो देखो इनका पावर हाउस या पावर सेंटर हमेशा यही वाला आज का जो उत्तर प्रदेश, हरियाणा, पंजाब, ये वाला जो रीजन है ये रहा था। Sometimes it was expanded, sometimes ये श्रिंक कर जाते हैं। मेनली उत्तर भारत में पावर रहेगा। mamluk dynasty मेजर तौर पर अगर आप देखें तो यहाँ लाहौर, मुल्तान यानी कि आज का जो पंजाब क्षेत्र है और यहाँ से लेकर बंगाल तक थी। राजस्थान, गुजरात, मालवा, सेंट्रल इंडिया वाला जो एरिया है ये सारा मोस्टली खिलजी के डायनेस्टी के टाइम पीरियड में इनके कंट्रोल में आता है। उसके बाद तुगलक डायनेस्टी महाराष्ट्र या डेक्कन तक पहुंच जाती है और आर्मी मदुराई तक पहुंच गई, लेकिन लोधी डायनेस्टी आते आते फिर से इनका शासन कमजोर हो जाता है। तो अभी हम स्टार्ट करेंगे mamluk dynasty से। देखो हर डायनेस्टी में बहुत सारे सुल्तान हैं, लेकिन बीच में कुछ ऐसे हैं जिनके बारे में हमें पढ़ना जरूरी नहीं है, दे आर नॉट इंपॉर्टेंट. किसी का एक महीने का शासन है, किसी का दो दिन का शासन है, क्योंकि कभी कोई गद्दी पर बैठ रहा है उसको कोई मार देता है, उसकी जगह कोई और आ जाता है। तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट ये है कि जिन्होंने कुछ इंपॉर्टेंट काम किए उनको हम पढ़ें। सवाल भी उन्हीं से पूछता है UPSC या जो भी स्टेट पीसीएस के एग्जाम्स हैं। तो mamluk dynasty में पांच सुल्तानों के बारे में पढ़ना है हमें, कुतुबुद्दीन ऐबक, इल्तुतमिश, रजिया सुल्ताना, नसीरुद्दीन महमूद, ये भी इतना खास इंपॉर्टेंट नहीं है, एंड फाइनली बलबन। तो सबसे इंपॉर्टेंट दो हैं, इल्तुतमिश और बलबन। इन दो के बारे में आपको काफ़ी जानकारियां याद रखनी जरूरी है। अब यहाँ पर एक आपको और इंटरेस्टिंग फैक्ट बताता हूँ। कई स्टूडेंट्स अब सोच रहे होंगे कि क्यों हमें ये सुल्तान के बारे में ही पढ़ाया जाता है, दूसरी डायनेस्टीज को डिटेल में क्यों नहीं पढ़ाते, आप हर डायनेस्टी, इंडियन डायनेस्टीज जो हैं उनको डिटेल में पढ़ाओ। तो इसका एक रीज़न है। देखो ये जो सल्तनत टाइम पीरियड है या फिर जितने भी अरबिक किंगडम्स थे, इनमें राइटिंग का ट्रेडिशन काफ़ी था। They started documenting things. इनमें से कई सुल्तान आप देखेंगे कि अपने दरबार में हिस्ट्री लिखने वाले राइटर्स को रखते थे और वो लिखते थे किताबों में। डेफिनेटली एंशिएंट इंडिया की भी हिस्ट्री हमें बहुत कुछ मालूम चलती है, शिलालेख वगैरह बहुत सारे मिलते हैं, लेकिन उन शिलालेखों में जानकारी लिमिटेड है, बहुत ज़्यादा नहीं है। इनकी किताबों में इन्होंने इतना डॉक्यूमेंट किया था कि सुल्तान इस साल मुल्तान गए, इस साल पंजाब गए, यहाँ पर ये लड़ाई लड़ने गए, इतने हजार सैनिक थे, बहुत डिटेल में चीज़ें लिखी गई हैं। और अब हो क्या रहा है कि किताबें सर्वाइव कर रही हैं, तो 700-800 सालों में कई सारी किताबें सर्वाइव कर गई और इन किताबों के माध्यम से इतिहासकारों को बहुत सारी जानकारी मिलती है। तो होता यह है कि जहाँ, जहाँ पर ज़्यादा जानकारी है वो ऑटोमेटिकली किताबों में ट्रांसलेट हो जाता है, राइट।
तो definitely we could do more with the works on inscriptions etcetera, लेकिन अभी तक यही है सच्चाई कि देखो एंशंट और medieval history में जो दूसरी हिंदू डायनेस्टीज हैं उनमें शिलालेख के ऊपर ज़्यादा निर्भरता है, और जो जितना लिखता था, जितना डॉक्यूमेंट करता था, उसका इतिहास ज़्यादा बन गया। अंग्रेज़ों के केस में भी यही है, अंग्रेज़ हर चीज़ को डॉक्यूमेंट करते थे, इसीलिए हमें एक एक बात पता है कि ईस्ट इंडिया कंपनी ने किस साल कितना प्रॉफिट कमाया, ये तक हमें पता है। सारे रिकॉर्ड्स आज भी आप लंदन में जाकर ओरिजिनल रिकॉर्ड्स देख सकते हैं। Coming back to the topic, तो देखो कुतुबुद्दीन ऐबक ने अपने आप को सुल्तान का टाइटल दे दिया, it means that he is independent. Lahore को अपना कैपिटल बना दिया इसने। क्यों बनाया? सिक्योरिटी रीजंस मैं आपको बता ही चुका हूँ। इसका एक फेमस नाम था लाख बख्श। अब लाख बख्श इसलिए कहते थे क्योंकि इन्होंने एक लाख की चैरिटी दे दी थी कहीं पर, तो इसीलिए लाख बख्श एक नाम पड़ गया। जो स्टेट पीसीएस के बिल्कुल ही यूजलेस क्वेश्चंस होते हैं उनमें इस तरह के सवाल पूछे जाते हैं कि टाइटल क्या था, कैपिटल क्या था। UPSC इस तरह के सवाल अब नहीं पूछती है, उससे ऊपर उठ चुकी है। आपसे काफ़ी अलग तरह के एनालिटिकल क्वेश्चंस भी पूछे जाएंगे, तो उनके लिए तैयार रहिएगा। Hasan Nizami, he was a great scholar in the court of Qutubuddin Aibak. He was patronised. Patronise का मतलब क्या है कि आप उन्हें दरबार में रखो, तनख्वाह वगैरह दो, खाने पीने का खर्चा, घर वर दे दो, तो वो आपके बारे में अच्छी बातें लिखेंगे, लेकिन बहुत ज़्यादा अच्छी ना लिखें, क्रिटिकल थोड़ा सा होना ज़रूरी है। तो एक चीज़ ये ठीक थी कि कई सारे राइटर्स क्रिटिकल भी थे। Slave dynasty में बहुत सारी आर्किटेक्चरल बिल्डिंग्स को बनाया गया। इन बिल्डिंग्स में सबसे प्रोमिनेंट है दिल्ली का कुतुब मीनार। तो कुतुब मीनार बनाया गया था कुतुबुद्दीन ऐबक के नाम पर नहीं, बल्कि एक सूफी सेंट थे कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, इन सूफी संत के नाम के पीछे इसको कुतुब मीनार नाम दिया गया था। ये कुतुब मीनार जिस कॉम्प्लेक्स में स्थित है इसको पूरे को कुतुब कॉम्प्लेक्स कहते हैं। यहाँ पर कई सारी बिल्डिंग्स हैं, कई खंडर आपको नजर आएंगे, कई सारी बिल्डिंग्स तो अब टूट चुकी हैं, यहाँ पर एक गेट्स वगैरह टूटे हुए आपको नजर आएंगे। So basically this is the mosque, ठीक है। इस मस्जिद का नाम है कुव्वतुल इस्लाम मस्जिद और ये जो मीनार है इसका नाम है कुतुब मीनार। यहाँ पर एक और अधूरी सी मीनार आपको देखने को मिल रही है जिसकी चर्चा आने वाली क्लासेस में करेंगे। ये अलाई दरवाजा है। तो ये पूरा कॉम्प्लेक्स है। आज ये एक यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है। अब ये कुतुब मीनार जिस जगह बनवाई गई थी उस जगह पहले 27 हिंदू और जैन मंदिर थे। इसके बारे में साफ तौर पर वहां एक शिलालेख में भी लिखा हुआ है कि इन हिंदू मंदिरों को तोड़कर जो उसका पत्थर था उससे कुतुब मीनार को बनाया गया। कई सारे मंदिरों के जो रुइंस हैं वो आप आज भी देख सकते हैं। ये देखिए मंदिरों के जो कॉलम्स हैं ये साफ तौर पर हिंदू या जैन ट्रेडिशन वाले कॉलम्स हैं। तो ये मंदिर यहाँ पर तोड़कर मस्जिद बनाई जाती है, कुव्वतुल इस्लाम मस्जिद एंड कुतुब मीनार। तो ये शुरुआत करवा दी थी ऐबक ने, लेकिन ऐबक का कार्यकाल इतना लंबा नहीं था, तो इसके सन इन लॉ इल्तुतमिश ने 1220 में इसका काम पूरा कराया। बाद में तुगलक वंश के दौरान भी कुछ फ्लोर्स इसमें ऐड किए गए। जो व्हाइट कलर का एरिया आप देख रहे हो ये बाद में ऐड किया गया था, रेनोवेशंस वगैरह हुए थे। तो ये जो मेजर नीचे का जो पूरा स्ट्रक्चर है ये बनवाया गया था बाय the slave dynasty, और उसमें भी कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा काम स्टार्ट किया गया। कहाँ से इंस्पायर्ड है ये इंपॉर्टेंट है, ये सवाल UPSC पूछ सकता है, तो याद रखिएगा। अफगानिस्तान में मीनारेत ऑफ जाम, तो जाम नाम की एक जगह है, वहां पर जो मीनार है फोटोग्राफ पहले ही बता चुका हूं, उससे ये इंस्पायर्ड है। तो ये पूरा कुतुब कॉम्प्लेक्स है, इसमें ये वाली मस्जिद है स्क्वायर शेप की। इस मस्जिद के बीच में एक आयरन पिलर लगा हुआ है, वो बाद में लाया गया था, अभी बताऊंगा किसने लाया। तो ये कुव्वतुल इस्लाम मस्जिद है, इसी मस्जिद के किनारे ये टावर बना हुआ है ऊंचा सा, इसको कहते हैं कुतुब मीनार। एक समय पर ये दुनिया की सबसे ऊंची बिल्डिंग थी, इसीलिए इतनी फेमस है। It was the tallest structure in the world for quite a lot of time. ये अलाई दरवाज़ा है, ये अलाई मीनार जो बनवानी स्टार्ट करी लेकिन बाद में अधूरी छोड़ दी गई। यहाँ पर कई सारे टूम्स हैं, जैसे कि इल्तुतमिश का मकबरा वगैरह सब कुछ यहीं पर स्थित है। और ये गेट्स जो हैं ये हम आर्किटेक्चर में, आर्ट एंड आर्किटेक्चर में पढ़ेंगे कि क्यों इंपॉर्टेंट है। These are one of the few of the first arches that were seen in India. तो कुव्वतुल इस्लाम मस्जिद नाम याद रखिएगा, इसका मतलब क्या होता है? ट्रायम्फ ऑफ इस्लाम, यानी कि इस्लाम ने हिंदुस्तान को जीत लिया है, फतेह कर लिया है, उसके उपलक्ष्य में, उस जीत के उपलक्ष्य में ये मस्जिद या फिर ये मीनार बनवाई गई थी। तो देखो, इतनी बड़ी मीनार बनवाने का मकसद ही यही था कि Islam has conquered this land, और उसको शो करने के लिए ये इतनी ऊंची मीनार यहाँ पर बनवाई गई थी as a glory of Islam और the glory of the sultanate. Next, ये जो मस्जिद है ये बनाई गई थी 27 जैन और हिंदू मंदिरों से। इसके आपको प्रमाण आज भी देखने को मिलेंगे, आप कभी जाएं तो कुतुब मीनार में जरूर ये देखेगा। यहाँ पर जो भी ये फेसेस हैं उनको डीफेस कर दिया गया है। फेसेस दिखाना अलाउड नहीं होता इस्लाम में, कोई भी इंसान या फिर जानवर को आप शो नहीं कर सकते, पोर्ट्रे नहीं कर सकते, तो इन सबको घिस दिया गया था, लेकिन अभी भी ये मौजूद हैं, साफ तौर पर यहाँ पर देखे जा सकते हैं। कुतुबुद्दीन ऐबक ने एक और कंस्ट्रक्शन करवाया अजमेर में। अजमेर क्यों? क्योंकि वो चौहान डायनेस्टी का कैपिटल या इंपॉर्टेंट सिटी हुआ करता था। तो अढ़ाई दिन का झोपड़ा यहाँ बनाया था। शुरुआत वैसे मोहम्मद घोरी ने ही कर दी थी, लेकिन काम सारा कुतुबुद्दीन ऐबक ने करवाया। अभी अढ़ाई दिन का झोपड़ा क्यों कहलाता है? इट्स बेसिकली अ मॉस्क, क्योंकि इसके पीछे दो तीन कहानियां हैं। पहली ये कि टू एंड हाफ डेज में इसका बेसिक स्ट्रक्चर खड़ा करवा दिया गया था, तैयार करवा दिया गया। कुछ हिस्टोरियंस कहते हैं कि यहाँ पर एक मेला लगता था, उर्स लगता था, और वो उर्स ढाई दिन का था, इसीलिए इसको ढाई दिन का झोपड़ा कहते हैं। ऑफिशियली कहीं पर भी इसका नाम अढ़ाई दिन का झोपड़ा नहीं है, लेकिन आम बोलचाल की भाषा में इसको यही कहा जाता है। So this is situated in Ajmer, और ये भी एक संस्कृत स्कूल को तोड़कर बनाया गया था। तो यहाँ पर एक संस्कृत स्कूल था जिसे तोड़कर ये मस्जिद यहाँ पर बनवाई गई थी। 1192 में काम शुरू होता है, 1199 में कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा खत्म कर दिया जाता है। ऐबक की डेथ काफी एंटी क्लाइमैक्टिक थी। ये पोलो खेलते हुए गिर गए घोड़े से और इनकी डेथ हो जाती है। So he died playing Chaugan. Polo का पुराना नाम चौगान भी है। तो वैसे ये तुर्क्स जो है बहुत अच्छे हॉर्स राइडर थे, लेकिन अब ये गिर गया, एक्सीडेंट हो गया इसका, घोड़े से नीचे गिर के मौत हो जाती है। So this was a very sudden death. और अभी अभी तो सुल्तान बने हैं, चार साल पहले तो इंडिपेंडेंट हुए हैं, तो इसलिए दिल्ली सल्तनत बहुत ही कमजोर थी इस समय। It was not a very well established kingdom. By the way, ये कुतुबुद्दीन ऐबक का मकबरा है लाहौर में। तो इस पूरे किंगडम को मजबूत करने का काम किया इल्तुतमिश ने। अब इल्तुतमिश कौन था? देखो, इल्तुतमिश भी एक स्लेव था, ये भी एक गुलाम था, इसीलिए इसको gulam vansh कहते हैं। तो ट्रेडिशनली क्या होता है कि राजा का बेटा राजा बनता है, सुल्तान का बेटा सुल्तान बनेगा, बड़ा बेटा नहीं तो छोटा बेटा बनेगा, यही ट्रेडिशन था। लेकिन इस डायनेस्टी में ये ट्रेडिशन फॉलो नहीं हुआ, क्योंकि ऐबक के मरते ही उसके बेटे ने गद्दी हथियाने की कोशिश करी, बैठ गया था गद्दी पे कुछ महीनों के लिए आराम शाह। इसको कुतुबुद्दीन ऐबक के एक स्लेव और उसके दामाद इल्तुतमिश ने हटा दिया। इल्तुतमिश ने कहा कि तुम्हारा कोई हक नहीं है, क्योंकि ससुर जी जो हैं वो खुद एक गुलाम थे और इस डायनेस्टी में वही रूल करेगा जो पावरफुल है। तो इल्तुतमिश ने ये कहकर आराम शाह को गद्दी से हटा दिया। Of course he had major military power, इसके पास मिलिट्री की पावर थी। और आराम शाह को हटाकर यहीं से ये ट्रेडिशन शुरू हो जाता है कि इस डायनेस्टी में राजा का बेटा राजा नहीं बनेगा, बल्कि हेरिडिटरी डायनेस्टी, हेरिडिटरी रूल खत्म होगा, only the most powerful person will become the ruler. तो ये slave dynasty की बहुत ही खासियत है और इतिहास में ऐसी बहुत ही कम डायनेस्टीज हैं जिनमें ये परंपरा रही हो। So that is why slave dynasty is very unique. आगे भी ये परंपरा खत्म हो जाएगी, खिलजी में भी जनरली बेटा ही बनेगा, तुगलक्स में भी यही होता है, या तो भाई या बेटा बनेगा। तो slave dynasty के अंदर ये वाली परंपरा चली कि कई सारे स्लेव्स गद्दी पर आकर बैठ जाते हैं। सारे स्लेव नहीं थे, कुछ उनमें से बच्चे भी थे इनके, अभी आगे बता दूंगा कौन कौन थे, लेकिन कई सारे पावरफुल जो रूलर हैं वो सारे गुलाम थे। तो इल्तुतमिश को slave dynasty का ट्रू फाउंडर कहा जाता है क्योंकि इसी ने सही मायनों में इस सल्तनत को एस्टैब्लिश किया था। ऐबक की डेथ के समय ये सल्तनत बहुत कमजोर थी, बंगाल बिहार में इंडिपेंडेंट डायनेस्टीज थी, पंजाब में बगावत हो गई थी। तो इन सभी बगावतों को इल्तुतमिश ने मिलिट्री माइट, मिलिट्री ताकत के माध्यम से हराया और अपनी डायनेस्टी को अच्छे से स्थापित किया। अब इस डायनेस्टी का एक और नाम है इल्बारी। इल्बारी इन्हें कहते हैं क्योंकि ये इल्बारी तुर्क थे, ठीक है। तो इल्बारी तुर्क भी इन्हें कहा जाता है, ये इनकी ट्राइब का नाम था सेंट्रल एशिया में। हालांकि इस पर सवाल आने की संभावना कम लगती है मुझे, लेकिन नाम याद रख लो। तो mamluk, इल्बारी, slave dynasty, कई सारे इसके नाम हैं। लाहौर से कैपिटल को इसने दिल्ली शिफ्ट कर दिया क्योंकि अब इसे पता था कि लाहौर एकदम सिक्योर है, ठीक है, लाहौर को एकदम सिक्योर कर दिया है, अब हमें दिल्ली को कैपिटल बनाना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि दिल्ली थोड़ा सेंट्रलाइज्ड है ना, आप यहाँ से बिहार बंगाल को आसानी से एक्सेस कर सकते हैं, डिस्टेंस लाहौर से कम है, it is more centralised, central location है इसकी, तो इसीलिए दिल्ली को कैपिटल बनाया जाता है इल्तुतमिश के द्वारा। फिर इल्तुतमिश ने अच्छी एडवाइस के लिए एक काउंसिल स्थापित करी। इसने कहा कि 40 इंटेलिजेंट लोग लाओ जो हमारे एडमिनिस्ट्रेशन में मुझे अच्छी एडवाइस दे सके, मेरे को सपोर्ट करें, मिलिट्रीली ताकतवर, ताकतवर लोग हों। तो चालीसा यानी कि 40 लोगों की काउंसिल बनाई गई। ऑफिशियल नाम था इसका तुर्कानी चेहलगानी, literally means the council of 40 Turks, और इंग्लिश में इसको चालीसा भी कहते हैं, मतलब हिंदी वाले वर्ड में उसको चालीसा कहा जाने लगा। तो ये 40 एलीट नोबल्स थे और धीरे धीरे आप देखोगे कि ये 40 एलीट नोबल ही सारे पावर प्लेयर बन गए। यही पीछे से चलाते थे स्लेव, slave dynasty के सुल्तान्स को, और इन्हीं में से कई नोबल्स आगे चलकर सुल्तान भी बनेंगे। तो ये परंपरा इल्तुतमिश ने शुरू करी थी। So he is called the real consolidator of the Delhi Sultanate. Iltutmish के गद्दी पर आने के बाद उसके सामने क्या चैलेंजेस थे? पहला, अली मर्दन खान, याद है ना, बख्तियार खिलजी के बाद में अली मर्दन खान ने वहां पर खिलजी डायनेस्टी एस्टैब्लिश कर दी थी, तो ये अपने आप को इंडिपेंडेंट घोषित कर चुका था यहाँ बंगाल में, इसे हराया गया। कबाचा, ये कौन है? कबाचा जो है ये भी यल्दीज की तरह एक कुतुबुद्दीन ऐबक की तरह आर्मी जनरल था। तो कुबाचा ने अपने आप को मुल्तान में इंडिपेंडेंट घोषित कर दिया और कहा कि मैं तो ऐबक को मानता था, ऐबक मेरे भाई जैसा था, अब ये कौन आ गया इल्तुतमिश, इसको मैं नहीं मानता हूं। So he declared himself independent here in Multan and Punjab. तो कबाचा को हराया गया, एक सिविल वॉर होता है, अगेन लड़ाई होती है, इसमें कुबाचा हार गया।
और इल्तुतमिश के खुद के अपने ऑफिसर्स जो हैं वो इसे मानने को तैयार नहीं थे सुल्तान के रूप में, वो इसे स्लेव के रूप में देखते थे। वो कहते थे कि तुम तो ऐबक के दामाद हो, ठीक है शादी वादी करा दी बेटी की, लेकिन ultimately you are a slave, तुम हो तो गुलाम ना, तो तुम्हें हम क्यों माने अपना बादशाह। भाई ऐबक ने हिंदुस्तान को जीता था, ऐबक ने लड़ाई लड़ी थी घोरी के साथ में, तुमने क्या किया है? तो इसने बताया कि मैं बताता हूँ अभी मैंने क्या किया। तो इन सबको हराया लड़ाई में उसने, इल्तुतमिश ने, और जो इसकी बात बात नहीं मानते थे उनको मरवा दिया गया। एंड इस तरह से उसने अपनी जो रूल है उसको एस्टैब्लिश किया। लेकिन उसके सामने भी और चैलेंजेस थे, जैसे कि राजपूत किंग्स। अब ये जो राजस्थान वाला एरिया है, यहाँ के राजपूत राजा अभी भी इनके कंट्रोल में नहीं आए थे। तो राजपूत किंग्स सबसे बड़ा चैलेंज पोज कर रहे थे इस सल्तनत को। अगर दूसरे एरियाज के किंग्स मिलकर अटैक कर देते राजस्थान और मालवा, गुजरात इनके, तो शायद सल्तनत उसी समय खत्म हो जाती। ये बात ऐबक को भी पता थी, इल्तुतमिश को भी पता थी। तो इसीलिए इन रूलर्स को अपने कंट्रोल में लाना बहुत जरूरी था। तो कुछ राजाओं को जिनको ये पहले हरा चुके थे घोरी के टाइम पे, उन्होंने अपने आप को इंडिपेंडेंट घोषित कर दिया। उन्होंने देखा कि इनका सिविल वॉर वगैरह चल रहा है, तो कालिंजर में, ग्वालियर में, ईस्टर्न राजस्थान में सारे राजा अपने आप को इंडिपेंडेंट घोषित कर देते हैं। फिर अफगानिस्तान से एक नया थ्रेट आता है, ख्वाराजिमी एम्पायर। तो ख्वाराजिमी एम्पायर वो गजनी के पुराने एम्पायर को खत्म कर देता है। वो जो भी घोरी के बच्चे बच्चे थे, भतीजे थे, वो सब अब हट चुके हैं। वहां पर ख्वाराजिमी एम्पायर कंप्लीटली कंट्रोल कर चुका है और ख्वाराजिमी एम्पायर से अब इनको खतरा होगा। यल्दूज जो घोरी का एक स्लेव था, वो गजनी से हटा दिया जाता है क्योंकि ये ख्वाराजिमी एम्पायर्स की आर्मी आ जाती है, तो वो गजनी छोड़कर लाहौर आ जाता है और अब वो कहेगा कि लाहौर मेरा, ठीक है। तो ये पुराने जो आर्मी जनरल है अभी भी इल्तुतमिश को परेशान कर रहे हैं। तो यालदूज आके कबाचा को हटा देता है, तो इनका अपना अलग सिविल वॉर चल रहा है, कबाचा को हटा दिया, यल्दूज आकर लाहौर में बैठ गया और ये कहता है इल्तुतमिश को कि तुम कहाँ से रूलर बन गए, रूलर तो मैं हूँ, गजनी मेरे कंट्रोल में था और अब जो मैं कहूँगा वो होगा, सो मुझे यहाँ का सुल्तान घोषित कर दिया जाए। तो इस तरह से एक और इनकी आपस में लड़ाई होती है। तो अब यहाँ पर इल्तुतमिश एक काफ़ी फेमस बात कहता है, ये बात फतूह उस सलातिन नाम की किताब में डॉक्यूमेंटेड है। तो इल्तुतमिश की ये जो स्टेटमेंट है ये क्यों इंपॉर्टेंट है, इसको आप ध्यान से पढ़ो। Today the dominion of the world is enjoyed by the one who possesses the greatest strength. जो सबसे शक्तिशाली है वही सत्ता में आएगा। Principle of hereditary succession is not extinct. राजा का बेटा राजा बनेगा, ठीक है, ये होता आया है और कहीं और पर चलता भी होगा, लेकिन ये एकमात्र तरीका नहीं है। जो शक्तिशाली है वो भी राजा बन सकता है। Long ago destiny abolished this custom. तो अब नियति को ये मंजूर नहीं है कि राजा का बेटा राजा बने, जो सबसे शक्तिशाली होगा, ग्रेटेस्ट स्ट्रेंथ है, उसके पास पावर रहेगी, वो सुल्तान बनेगा। इस तरह से उसने जवाब दिया युल्दीस को, यल्दूस को, और इनके बीच में एक लड़ाई होती है। इल्तुतमिश लाहौर पर हमला कर देता है, यल्दूस को हरा देता है और यिल्दीज़ को यहाँ से भागना पड़ता है। फाइनली ये अपना नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर सिक्योर कर लेता है इल्तुतमिश, लेकिन अब ख्वाराजिमी एम्पायर धीरे धीरे इसको चैलेंज देगा। तो ये ख्वाराजिमी एम्पायर काफ़ी बड़ा था, It was much larger than the Delhi Sultanate and much powerful as well. ये ख्वाराज़मी एम्पायर का नाम याद करो, मैंने पिछले lecture में भी बताया था, मंगोल्स के साथ इनकी कुछ प्रॉब्लम्स हुई थी, वो अब बस आने ही वाली है। तो प्रॉब्लम क्या हुई थी, देखो ख्वाराज़मी एम्पायर पर हमला कर दिया मंगोल्स ने, ठीक है। तो ये दिल्ली सल्तनत से ज़्यादा पावरफुल ये थे, लेकिन इनके भी बाप थे मंगोल। तो मंगोल जहाँ पर भी आते थे एक अलग ही खौफ लेकर आते थे। मंगोल आर्मी किसी शहर को नहीं छोड़ती थी, वो पूरे शहर को खत्म कर देती थी, ज़मीन में मिला देते थे वो सिटीज़ को लिटरली, और सारे आदमियों को मारकर महिलाओं और बच्चों को गुलाम बनाकर बेच देते थे। ये मंगोल्स का तरीका था। तो मंगोल आर्मी आती है under the leadership of Genghis Khan himself. अब चंगेज खान सबसे पावरफुल रूलर है, वो अपनी आर्मी लेकर आता है और गजनी को डिस्ट्रॉय कर देता है। गजनी शहर आज भी एक छोटा सा टाउन बन के रह गया है, जबकि मिड एंशिएंट टाइम में वो बहुत बड़ा शहर था। जब ये गुरीद्स और गजनवीद्स का रूल था तब Ghazni was the capital, it was a big city as big as Delhi and Lahore. लेकिन अब आज के समय में एक छोटा सा टाउन है अफगानिस्तान में, और उसका बहुत बड़ा रीजन है चंगेज खान का अटैक। पूरे शहर को खत्म कर दिया गया, कुछ बचा ही नहीं, मिट्टी बची थी गजनी के अंदर, ये हालत कर दी थी। और क्यों? क्योंकि गजनी के जो रूलर्स थे उन्होंने मना कर दिया था कि हम मंगोल ट्रेड को यहाँ से नहीं होने देंगे, जितने भी कैरावान आते हैं मंगोल्स के उन्हें हम पास नहीं करने देंगे। तो इसीलिए अटैक होता है और पूरी तरह से गजनी को खत्म कर दिया जाता है। अब हुआ ये कि जो ख्वाराज़मी एम्पायर है इसका एक प्रिंस था जलालुद्दीन मंगबर्नी। ये चंगेज खान की आर्मी से भागते हुए बचते हुए भारत में आने की कोशिश करता है। तो ये यहाँ से भागते दौड़ते भारत, इंडस नदी को क्रॉस करके भारत में आना चाहता है और इल्तुतमिश को बोलता है चिट्ठी लिखकर कि अरे हम तो भाई भाई हैं, ठीक है, मैं भी तुर्क आप भी तुर्क, मुझे शरण दे दो, ये मंगोल्स जो हैं ये मुझे मार डालेंगे। इल्तुतमिश सोचता है कि इसको मैं प्रोटेक्शन दूंगा तो मुझ पर चंगेज खान हमला कर देगा, अभी बमुश्किल मैंने रिवोल्ट्स वगैरह सप्रेस किए हैं, ये यल्दूज को हराया है, अभी तो स्टेबल हुआ हूं मैं और अब मैं मंगोल्स का सामना करूं पॉसिबल ही नहीं है। तो जलालुद्दीन मंगबर्नी को मना कर दिया इल्तुतमिश ने। ये मिडीवल नॉन अलाइनमेंट था एक तरह का। इल्तुतमिश ने कहा कि नहीं भैया, हम हाथ जोड़ते हैं आपके, आप यहाँ पर नहीं आ सकते, आप उधर ही रहो। कुछ समय के लिए आ गया था लाहौर, फिर इसको वापस भेज दिया था। तो चंगेज खान की आर्मी इंडस नदी तक आ गई थी, लेकिन उसने इंडस नदी को क्रॉस नहीं किया। They did not attack the Delhi Sultanate. उसके कोई कुछ और भी कारण थे, वहां पर उनके इंटरनल कुछ पॉलिटिक्स चल रहे थे, लेकिन मेजर रीजन ये था कि मंगबर्नी को इन्होंने शरण नहीं दी। तो मंगोल आक्रमण से ये पूरी तरह बच गए जस्ट because मंगबर्नी को शरण नहीं दी गई थी। अब इल्तुतमिश अपने एम्पायर पे अच्छे से फोकस कर सकता था, तो यहाँ पर उसने अपना नॉर्थ वेस्टर्न बॉर्डर सिक्योर कर लिया। उसे पता चल गया कि अब मंगोल कुछ साल के लिए वापस नहीं आएंगे, क्योंकि इतनी जल्दी आर्मीज नहीं आती थी अटैक करने के लिए। और बिहार और बंगाल में जो प्रॉब्लम्स हैं अब उसको मैं अच्छे से सॉल्व करूंगा, ये इल्तुतमिश को समझ में आ गया। तो यहाँ पर एक नया सुल्तान घोषित हुआ था, सुल्तान Ghiyasuddin, his name was Iwaz, लेकिन उसने अपना टाइटल ले लिया था गियासुद्दीन, वही खलजी डायनेस्टी। तो इस डायनेस्टी को खत्म कर दिया गया, इवाज वॉज डिफीटेड, और लखनौती के पास में ये लड़ाई हुई थी और यहाँ पर इल्तुतमिश ने अपने बेटे को भेजा था और इस तरह से बंगाल को इन्होंने सिक्योर कर लिया। अब आप देखोगे कि अगले 300 साल जब भी कोई रूलर कमजोर होता है, दिल्ली में, सबसे पहले बंगाल अपने आप को आज़ाद घोषित करेगा, क्योंकि डिस्टेंट था ना, यहाँ पर पहुंचने में ही कुछ दिन लग जाते थे। तो बंगाल अपने आप को तुरंत आज़ाद घोषित करता था और हमेशा दिल्ली के सुल्तान हो चाहे मुगल्स हो, सबको यही प्रॉब्लम रही कि बंगाल को कैसे कंट्रोल करना है। ओके, तो बंगाल और बिहार अब ये दिल्ली सल्तनत के अधीन आ जाते हैं पूरी तरह से, under the control of Iltutmish. फिर उसने अपना ध्यान केंद्रित किया इधर राजपूत राजाओं की तरफ। तो राजस्थान और गुजरात के जो राजा हैं ये एक बहुत बड़ा चैलेंज पोज कर रहे थे इल्तुतमिश के सामने। सबसे पहले अटैक किया गया मेवाड़ पर। तो मेवाड़ का कैपिटल उस समय नागदा था, चित्तौड़ नहीं था, ना ही उदयपुर था। नागदा नाम का एक छोटा सा गांव है आज के समय उदयपुर के पास में। तो नागदा पर हमला किया गया। यहाँ पर इसकी आर्मी जीती गई थी, लेकिन लास्ट मोमेंट मेवाड़ के रूलर्स की हेल्प करने के लिए गुजरात से आर्मीज आ जाती हैं। तो गुजरात का जो ये चालुक्य डायनेस्टी, सोलंकी डायनेस्टी थी, ये मेवाड़ को हेल्प करने आती हैं और ये इल्तुतमिश की आर्मी को यहाँ से रिट्रीट करना पड़ता है। इससे इल्तुतमिश काफ़ी नाराज़ हो गया और वो डायरेक्ट अटैक करता है चालुक्यज ऑफ गुजरात पर, और यहाँ पर उसे कुछ जीत मिलती है, लेकिन अल्टीमेटली उसकी आर्मी को यहाँ से वापस आना पड़ता है हार कर, और उसको बहुत नुकसान हुआ। इल्तुतमिश को गुजरात के कैंपेन में काफ़ी नुकसान हुआ था। तो इस तरह से हमले तो किए, लेकिन अभी भी गुजरात और मेवाड़ या राजस्थान पूरी तरह से सल्तनत के कंट्रोल में नहीं आ पाया है। फिर इल्तुतमिश का एक बहुत इंपॉर्टेंट एडमिनिस्ट्रेटिव या ब्यूरोक्रेटिक स्टेप था इक्ता सिस्टम को चालू करना या लागू करना। तो इक्ता या इक्तेदारी सिस्टम में क्या होगा, पूरे एम्पायर को आपने डिवाइड कर दिया, तो अलग अलग एरियाज को डिवाइड कर दिया और उन्हें कहा जा रहा है इक्ता। सो इक्ता को आप कह सकते हैं लगभग आज के एक डिस्ट्रिक्ट के बराबर का एरिया है। तो मान लीजिए कि द इक्ता ऑफ जौनपुर, तो जौनपुर एक इक्ता है, वहां पर एक सीनियर नोबल को भेजा जाएगा, एक सीनियर दरबारी को भेजा जाएगा, जो यही तुर्क थे जो दरबार में बैठा करते थे, हो सकता है कि कोई चेहलगानी में से भी एक हो, और चेहलगानी तो नहीं बट हाँ उनके बच्चे बच्चे होते थे। तो नोबल्स को यहाँ भेजा जाएगा और यहाँ कहेंगे कि आपको सैलरी नहीं मिलेगी, बल्कि आपको तीन जिम्मेदारियां दी गई है। पहला, आपको रेवेन्यू का ध्यान रखना है, टैक्स कलेक्ट कीजिए। दूसरा, लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन कीजिए। और तीसरा, जब भी आपको बोलें तब आर्मी भेजनी है। तो दिल्ली में जब भी डिमांड होगी आर्मी की तब आपको आर्मी भेजनी है। तो ये इक्तेदारी सिस्टम है। धीरे धीरे इसी सिस्टम को लोग बेहतर करते गए। अल्टीमेटली मुगल्स मनसबदारी सिस्टम लेकर आते हैं, अंग्रेज परमानेंट सेटलमेंट लेकर आते हैं, लेकिन वहां पर लॉ एंड ऑर्डर और आर्मी का अंग्रेजों के समय में कुछ भी नहीं था। लेकिन अभी इक्तेदारी और मनसबदारी में आप देखोगे कि revenue, law and order, army, ये तीनों कंपोनेंट शामिल हैं। फिर कुतुब मीनार का काम इसने खत्म किया, सिक्के इंट्रोड्यूस किए। पहली बार कोई सुल्तान भारत में सिक्का इंट्रोड्यूस करता है। Qutubuddin Aibak could not start his own coins, लेकिन यहाँ पर टंका और जीतल सिक्के लागू किए गए। Tanka was a silver coin, jital was a copper coin, और आने वाले कई सदियों तक यही नाम इस्तेमाल किए जाएंगे। इल्तुतमिश ने एक और इंपॉर्टेंट काम यह किया कि अब्बासिद कैलिफ जो बगदाद में बैठते थे उनको एक चिट्ठी लिखी और कहा कि कैलिफ सर, आप प्लीज मेरे इस रूल को सर्टिफाई कर दो, अथॉरिटी दे दो मुझे कि आप दिल्ली में मुझे सुल्तान मानते हो, that is I am the sultan in Delhi, the sultan of Hindustan. तो अब्बासिद कैलिफेट की तरफ से ये अथॉरिटी लेटर इन्हें मिल गया था।
कुछ सुल्तान हैं, मैं बता दूंगा कौन कौन से हैं जिन्होंने इस अथॉरिटी लेटर की डिमांड करी थी। क्यों? ताकि पूरे वाइडर इस्लामिक वर्ल्ड में आप सर्टिफाई हो जाते हैं कि भैया हिंदुस्तान के आप ही असली शासक हैं। कारण क्या था ये चिट्ठी भेजने का? देखो कई लोग अभी भी इन्हें स्लेव मानते थे। इनफैक्ट इनके खुद के सीनियर नोबल्स जो तुर्किक नोबल्स थे, चेहलगानी के मेंबर, वो भी रोज रोज इनको ऐसे बोल देते थे, मजाक उड़ा देते थे कि अरे तुम तो स्लेव थे, कल तक तो घोड़े पर बैठ के लड़ाइयाँ लड़ रहे थे, आज गद्दी पर बैठे हो। तो इस तरह की बातें शायद इन्हें पसंद नहीं आई होगी। तो इल्तुतमिश ने कहा कि सबका मुंह बंद करवाने का एक ही तरीका है, खुद खलीफा से चिट्ठी लिखवा कर ये ले लो कि मैं दिल्ली का सुल्तान हूँ। तो ये अथॉरिटी लेटर इन्हें मिल गया था and thus he gets his rule certified by the Abbasid caliph. एक और आर्किटेक्चरल वर्क जो करवाया था इल्तुतमिश ने, उसका नाम है गंधक की बावली। तो मेहरौली में तीन बाव, तीन बावली या तीन बावड़ी हैं। तो एक इंपॉर्टेंट बावड़ी है अनंगताल बावली, ये बनवाई थी अनंगपाल तोमर, तोमर डायनेस्टी। याद करो दिल्ली की हिस्ट्री पढ़ाई थी आपको मैंने शुरुआती लेक्चर्स में। तो ये अनंगपाल, अनंगताल बावली भी है, उसी के पास में गंधक की बावली है, और एक है राजों की बावली, वो बाद में बनवाई गई थी लोधी डायनेस्टी के कार्यकाल के दौरान। तो ये गंधक की बावली बनवाई थी इल्तुतमिश ने, ठीक है। तो ये नाम भी आप ऐड कर लीजिएगा along with, uh, Qutub Minar and the other structures. ये इल्तुतमिश का मकबरा है, टूम्ब ऑफ इल्तुतमिश, वहीं कुतुब मीनार के पास में स्थित है। इसका जो ऊपर का हिस्सा है वो गायब हो चुका है, गिर गया, तो ऊपर ये खाली आसमान नजर आता है। तो ये शुरुआती टूम्स में से एक है। धीरे धीरे आप देखोगे कि टूम बिल्डिंग बेटर होती जाएगी, खास करके तुगलक के जो टूम है वो काफ़ी बेहतर बनेंगे। तो ये शुरुआती टूम्स हैं इल्तुतमिश के यहाँ पर। आपको अगर ये lecture अच्छा लगा हो तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा। पार्ट टू इसका कल आएगा, यानी कि मंडे को। टेलीग्राम चैनल से आप मेरे लेक्चर्स के पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। अगर modern indian history मुझसे पढ़ना चाहते हो तो सुबह आठ बजे मेरी क्लासेस होती हैं लाइव Unacademy प्लस प्लेटफॉर्म पर, इसमें आप जुड़िए। Modern History हम पढ़ रहे हैं यहाँ पर, कोई भी डाउट्स हैं वो आपके डायरेक्टली वहाँ क्लियर हो जाएंगे। सारे कोर्सेज Unacademy के ईएमआई पर उपलब्ध हैं। सत्ताईस मार्च को देश का सबसे बड़ा स्कॉलरशिप टेस्ट आ रहा है, सिविल सर्विसेज चैंपियनशिप। इसमें हिस्सा लेने के लिए पिन कमेंट पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। अगर आप अभी एनरोल करते हैं तो आपके लिए अमेजॉन वाउचर्स भी हैं, डेली लकी वाउचर्स निकलते हैं, डेली लकी ड्रॉ होता है जिसमें वाउचर्स जीत सकते हैं। Unacademy का ऑफलाइन एक्सपीरियंस सेंटर चालू हो चुका है दिल्ली में, तो अगर आप राजेंद्र नगर या करोलबाग में हैं, you can go and experience the idea of an online class, किस तरह से ऑनलाइन क्लासेस होती हैं, या आप इस एक्सपीरियंस सेंटर में जाकर देख सकते हैं। Thank you very much, have a great day.